पती को जिन्दगी भर परिशान रखती हैं ऐसी लड़कियां ज्यादा दिन नहीं चला पाती पती पत्नी का रिष्टा और एत कहने में तो यह एक छोटा सा शब्द है लेकिन जब यह किसी के घर पत्नी बन कर जाती है तो वो किसी भी घर को स्वर्गा और नर्क बना सकती है सादें के जीवन का सही मार्ग दिखने वाली पत्नी ही आपकी पती और आपके घर वालों यानि ससुराल वालों की जिन्दगी बरबाद कर सकती है जी हां हर व्यक्ती का सपना होता है कि उसकी शादी ऐसी स्थ्री से हो जो उसके साथ साथ उसके परिवार का भी ख्याल आपने यह कहावत भी सुनी होगी कि एक सफल व्यक्ति के पीछे महिला का ही हाथ होता है लेकिन अगर आपकी शादी होने के बाद आपकी जिंदगी में कई सारी मुसीबतें आ रही हो या फिर आपको ऐसा लग रहा हो कि आपको असफलता मिल रही है तो हो सकता है कि इन सब की वज़े आपका पार्टनर हो अगर आपको लगता है कि हर पत्मी अपने पती के लिए और अपने ससुराल वालों के लिए भाग्ये बढ़ाने वाली होती है तो आप बिलकुल घलत हैं आपको बता दें कि कुछ महिलाओं की आद्तों और कामों की वज जैसे भी आपकी किस्मत खराब हो सकती है जी हाँ आज हम आपको बताने डा रहे है कि वो कौन सी महिलाएं होती है जो अपने पती के लिए खतरनाक साबित होती है तो चलिए जानते हैं दैश ऐसी पत्नी जो अपने पती को बिना बताए उसके पर्ज बेंक्या एटी-ेम से पैसे निकाल ले वेह दुर्भागे का कारण बन सकता है। पतनी के ऐसा करने से आपके धन की बरकत बिलकुल रुख जाएगी। इसलिए उसे कभी ऐसा न करने दे। को सोते वक्त अपने माथे का सिंदूर धोकर सोते उस व्यक्ति की असफलता और दुरगटना होने का खत्रा बढ़ा जाता है। दैश ऐसी पतनी जो अकसर काले रंग की कपड़े पहने या पहनना पसंद करे वेह भी अपने पती और ससुराल वालों के लिए दुरभागे का का कारण बन सकती है। यह आपको आर्थिक नुकसान पहुंचा सकता है। दैश यदिया आपकी पतनी गुरुवार के दिन बालद होती हैं तो उन्हें मना करें। यह आपकी असफलता का कारण हो सकता। गुरुवार के दिन बालद होना पती के लिए खराब माना जाता है। द वे ना सिर्फ अपने पती के लिए बल्कि अपने ससुराल वालों के लिए भी दुरभागे का कारण बन सकती है। अगर ऐसा है तो उसे ऐसा करने से रोके और उसे नया ब्रश लाकर दें। दैश जिस व्यक्ति की बीवी अधिक स्टाइलिश हो और बार बार पार लर जाती हो यह भी पती की बरबादी का कारण बन सकता है।